नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको front slit A line kurta design बताने वाली हूँ। ये कुर्ता मैंने कॉलर के साथ बनाया है, ये अभी काफ़ी फैशन में चल रहा है। ये आप पैंट या प्लाजो के साथ ट्राई कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ढाई मीटर सांगानेरी कॉटन फैब्रिक लिया है। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कुर्ते की लंबाई के हिसाब से मैंने कपड़ा निकाल लिया है और इसको दो अलग-अलग हिस्सों में रखा है, क्योंकि इसकी प्रिंट एक साइड ही है तो हमें प्रिंट के हिसाब से कपड़े को सेट करना है। अब इस डबल फोल्ड को हम इस तरीके से फिर से चौड़ाई में भी फोल्ड करेंगे। अब यहाँ जो हिप मेज़रमेंट है वो है 41, तो उसके हिसाब से मैंने करीब यहाँ 17 इंच तक फोल्ड किया है। 17 इंच तक इस तरीके से फोल्ड करके और बाकी का जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। ये कॉलर कुर्ती है इसलिए बैक पैनल को मैंने एक इंच लंबा कट किया है। यहाँ फ्रंट पैनल 42 इंच है और बैक पैनल 43 इंच है। अब देखिए जो फ्रंट पैनल है वहाँ से हम मार्किंग स्टार्ट करेंगे। यहाँ शोल्डर लाइन है साढ़े सात इंच। अब यहाँ पर हम एक इंच ड्रॉप करेंगे और उसके बाद जो आर्म होल लेंथ है वो हमें सात इंच पे मार्क करनी है। चेस्ट लाइन है फोर्टी, उसका हम चौथा भाग करके दस इंच पे मार्क करेंगे और उसके बाद सिलाई का हम करीब डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे। शोल्डर से पंद्रह इंच नीचे आएगी वेस्ट लाइन। वेस्ट लाइन है थर्टी सिक्स, उसका भी हम चौथा भाग करेंगे और सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। अब इन दोनों मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। अब शोल्डर से करीब 21 इंच नीचे आएगी हिप लाइन, जो 41 है उसका भी हम चौथा भाग करेंगे और सिलाई का एक्स्ट्रा लेंगे। अब देखिए a line kurti कट करने के लिए जो वेस्ट लाइन की मार्किंग है वहाँ से लेके बिल्कुल एंड तक इस तरीके से ए शेप में मार्किंग कर लें। अब यहाँ आर्म होल का शेप देंगे। आर्म होल का शेप देने के बाद अब देखिए यहाँ गले की चौड़ाई हम तीन इंच रखेंगे। तीन इंच पे मार्क करके पहले जो हमने बैक में एक इंच ऊंचा लिया है इस तरीके से स्लांट में मार्क करें, ये शोल्डर स्लोप है। और जो फ्रंट में भी हमने एक इंच ड्रॉप लिया था उसको इस तरीके से तीन इंच तक मिला लें। अब यहाँ हम फ्रंट आर्म होल के लिए भी मार्क कर लेंगे। देखिए करीब एक इंच अंदर की तरफ ले लें और इस तरीके से फिर से मार्क कर लें।
ये डीप कटिंग हमें सिर्फ फ्रंट में ही करनी है। अब यहाँ कॉलर नेक के लिए हम नेक कट करेंगे। देखिए बैक पैनल एक इंच ऊंचा है, तो बैक पैनल का जो नेक है वो एक इंच लंबा और सवा तीन इंच चौड़ा हमें रखना है। फ्रंट नेक लंबाई और चौड़ाई में तीन इंच रखना है। अब इस तरीके से हम राउंड नेक बना देंगे। अब फ्रंट नेक की टोटल लंबाई हमें सात इंच रखनी है। सात इंच पे मार्क करके हम इस तरीके से वी शेप में कट करेंगे। पूरी a line kurti की मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। सबसे पहले जो बैक पैनल की मार्किंग है उसे कट करें। बैक पैनल को कट करने के बाद अब हम फ्रंट पैनल कट करेंगे। दोनों पैनल्स कट होने के बाद जो फ्रंट पैनल है उसको बीच में से कट करके और दो पार्ट्स कर दें। अब हम स्लीव्स कट करेंगे। स्लीव्स के लिए भी मैंने ये फोर फोल्ड कपड़ा लिया हुआ है। अब यहाँ स्लीव्स की लंबाई मुझे पंद्रह चाहिए तो उसमें हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। स्लीव्स की चौड़ाई मैंने साढ़े नौ इंच ली है। खुली हुई साइड से यहाँ साढ़े तीन इंच ड्रॉप करें और यहाँ स्लीव का इस तरीके से शेप दे दें। अब जो तीन इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया है वो आगे की तरफ फोल्ड होगा, इसलिए हमें इस तरीके से फोल्डिंग करके यहाँ स्लीव ओपन की जो भी साइज़ है उसका आधा करके और सिलाई का एक्स्ट्रा लेना है। मार्क्स को इस तरीके से मिला लें। यहाँ भी हम फ्रंट कटिंग करेंगे। इस तरीके से एक इंच डीप कटिंग कर लें। स्लीव्स कट हो चुकी है। अब हम स्टिचिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट पैनल को तैयार करेंगे। ये फ्रंट पैनल का सीधा साइड है। अब जहाँ तक हमने वी शेप कट किया था उसके बाद वेस्ट लाइन तक हमें यहाँ लूप्स को फिक्स करना है। लूप्स लगाने के बाद अब ये देखिए मैंने छः इंच चौड़ी बॉटम की पट्टी ली है और इसकी लंबाई फ्रंट पैनल जितनी है। अब देखिए इस स्ट्रिप को हमें इस तरीके से सेट करना है और सेम इसी शेप में हमें यहाँ बिल्कुल एंड तक स्टिच करना है। फ्रंट स्लिट का पैटर्न तैयार करने के लिए इस तरीके से स्टिच कर लें।
बिल्कुल एंड तक स्टिच करने के बाद यहाँ वी शेप पर जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लें। अब जो ये सेंटर वाली बॉटम की स्ट्रिप है उसके साथ हमें फ्रंट पैनल का दूसरा साइड भी सेम इसी तरीके से जोड़ देना है। दोनों साइड जोड़ने के बाद अब यहाँ पर अगर एक्स्ट्रा कपड़ा है तो पहले उसे कट कर लें। अब यहाँ बिल्कुल सेंटर में हम एक मार्क करेंगे। यहाँ हमें सेंटर में कट लगाना है। अंदर की तरफ भी करीब एक इंच तक इस तरीके से कट लगा दें। अब इस कपड़े को अंदर की तरफ घुमाकर और इस तरीके से स्टिच कर लें। अब यहाँ फ्रंट पैनल के दोनों साइड पर हम यहाँ किनारी पर सिलाई करेंगे। बीच वाली स्ट्रिप को नीचे की तरफ अच्छे से घुमा दें और इस जॉइंट के ऊपर किनारी पर सिलाई कर लें। फ्रंट पैनल का जो दूसरा साइड है वहाँ भी सेम इसी तरीके से किनारी पर सिलाई करें। अब देखिए बिल्कुल बीचों बीच में हमें इस तरीके से इन पैनल्स को अच्छे से सेट करना है। अब यहाँ वी शेप से स्टार्ट करके वेस्ट लाइन तक हम इन दोनों पैनल्स को जोड़ेंगे। देखिए सेंटर में जो हमने मार्क किया था बिल्कुल वहाँ पर हमें इन दोनों पैनल्स को सेट करना है और बीच में इस तरीके से स्लिट बनानी है। इन लूप्स को बाहर करते जाएं और बिल्कुल एंड तक स्टिच कर लें। देखिए ये फ्रंट पैनल हमारा रेडी हो चुका है। अब शोल्डर लाइन को जोड़ लें। उसके बाद कुर्ती के नेक को इस तरीके से फोल्ड करें और कॉलर की मेज़रमेंट ले लें। कॉलर की मेज़रमेंट के लिए इस तरीके से पूरे नेक पर टेप को अच्छे से घुमाते जाएं। यहाँ कॉलर हमारा आठ इंच का आ रहा है। अब कॉलर के लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है, इसे पहले पिन से फिक्स कर लें। सबसे पहले यहाँ एक स्ट्रेट लाइन करेंगे। साइड से अगर टेढ़ है तो वो हमें निकाल देनी है। तीन इंच पे बिल्कुल सीधा मार्क लेना है और उसके आगे इस तरीके से गोलाई बनाएंगे कॉलर के लिए।
अब इस मार्क को हमें एक बार मेज़र करना है। हमें आठ इंच का कॉलर चाहिए तो इस तरीके से हम आठ इंच पे मार्क करेंगे। यहाँ तक हमारा कॉलर बनेगा। अब इसे एक इंच चौड़ा करें। ये कॉलर की पूरी मार्किंग हो चुकी है। अब इसकी कटिंग कर लें। कटिंग के बाद इसको हम कपड़े के ऊपर चिपका देंगे और कॉलर को इस तरीके से तैयार करेंगे। कॉलर के मेरे पहले भी वीडियोस आ चुके हैं। कॉलर को आसानी से किस तरीके से बनाया जाता है और लगाया जाता है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब स्लीव्स के लिए भी मैंने ये तीन इंच चौड़ी बॉटम की स्ट्रिप ली है। स्लीव्स के सीधे साइड इसको इस तरीके से स्टिच कर लें। अब इसको पीछे की तरफ घुमाकर इस बॉर्डर को यहाँ दूसरी साइड भी फोल्ड करके और स्टिच करेंगे। स्लीव्स के बिल्कुल बीचों बीच में यहाँ पर हमें ये बटन स्ट्रिप लगानी है जो मैंने पहले ही तैयार करके रखी थी। अब इस पूरे बॉर्डर को आगे की तरफ घुमाना है इस तरीके से। यहाँ हम बटन्स लगाएंगे। दोनों स्लीव्स इस तरीके से तैयार करनी है। स्लीव्स तैयार करने के बाद पूरे आर्म होल पर हम स्लीव्स लगाएंगे। आर्म होल पर अच्छे से घुमाते जाएं। स्लीव्स को ज़्यादा खींचना नहीं है। स्लीव्स लगाने के बाद कुर्ती के साइड्स बंद कर लें। मेज़रमेंट के हिसाब से बिल्कुल एंड तक ए शेप में कुर्ते को स्टिच करना है। उसके बाद नीचे से हम इस तरीके से गोलाई में डबल फोल्ड कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ब्रांडेड स्टाइल में हमने front slit collar kurti design तैयार कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये kurta design पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you watching for this video.